रतन ठाकुर भी एक शहीद है बिहार के, उनके पिता ने भी यही कहा कि मेरा एक बेटा तो चला गया, लेकिन मैं दूसरे बेटे को भी फौज में भेजना चाहता हूं ताकि वो मुकाबला करे दुश्मनों का। सिद्धार्थ जी, अब हमारे साथ शबनम लोन जी जुड़ गई हैं। शबनम लोन जी, सिद्धार्थ का एक सवाल था कश्मीर के मद्देनजर, मुझे लगता है कि उसके सवाल का आपको सामना करना चाहिए। सिद्धार्थ, क्यों ना आप एक बार फिर से अपना सवाल पूछते हैं सीधे। सिद्धार्थ जी पूछिए।
मेरा आ, मेरा सवाल सिर्फ इतना है, जब पत्थरबाज पत्थरबाज सैनिकों पे हमला करते हैं तो और सैनिक सैनिक जब अब उसके वापसी में कोई कुछ कार्रवाई करते हैं तो तब क्यों उसे ह्यूमन राइट कमीशन का नाम ह्यूमन राइट वायलेशन कहा जाता है?
ज़रा उनको क्या आवाज़ कर
लेकिन अब जब सेना के साथ इतना बड़ा हादसा हुआ, अब ह्यूमन राइट कमीशन कहाँ है? अब ह्यूमन राइट के एक्टिविस्ट कहाँ हैं? अब तो कोई कुछ बोलने को तैयार ही नहीं है, कोई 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 नहीं आया। और जब उनके साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो ये हो गया, ये वायलेशन हो गया राइट्स का, ये सब ये सब क्या है?
जी।
जो ज़्यादा पैसा देगा उसके ही घर जाओगे आप, या जो जो आपकी जेबें भरेगा, जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट की जेबें भरेगा उन्हीं के घर और उन्हीं की दलाली करेंगे।
हाँ सिद्धार्थ सिद्धार्थ
जी शबनम लोन जी बोलिए, वो सुन रहे हैं आपको।
जी।
सिद्धार्थ मेरे भाई, आप इस वक्त आप आप इस वक्त बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। आपकी हर बात सर आंखों पर मेरे इस वक्त, क्योंकि आप जिस दर्द से गुजर रहे हैं भाई, मैं भी इस दर्द से गुजर चुकी हूँ। मेरे वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल गनी लोन था। उन्होंने कश्मीर के पीस के लिए अपनी जान गंवाई, उनको भी आतंकवादियों ने मारा था। मेरे भाई, मैं आपकी वो बहन हूँ जिनके घर उनके बाबा की लाश आई और सुबह तक वो खून उनका बंद नहीं हो रहा था। लेकिन यहाँ पे कुछ दलाल बैठे हैं मेरे भाई, दलाल आर पार बैठे हैं, जिन्होंने हम हमारी जिंदगियां तबाह की हैं। मुसलमान को हिंदू से लड़ा रहे हैं, हिंदू को मुसलमान से लड़ा रहे हैं, और हमारी जो जानें ज़ाया हो रही हैं सब लोगों की, हमारे छोटे छोटे बच्चे वहां बंदूक उठा रहे हैं। इन सब दलालों ने वो काम किया है। ये सब दलाल अपनी जिंदगियां इन्होंने बहुत बेहतर बनाई हैं। ये यहाँ पर सत्ता की लालच में सब लोग ऐश आराम और अशरत में हैं। मैं यतीम हूँ, आप यतीम हैं, लेकिन
शबनम जी माफ कीजिएगा, मैंने सोचा नहीं था कि आज चिल्ला चिल्लाहट मेरे शो में होगी, लेकिन आपसे पूछ सकती हूँ, जिन्हें आप बार बार, मुझे तो हिचकिचाहट होती है ऐसे अपशब्द लेने में, लेकिन आप जिन्हें दलाल कह रही हैं कौन है? है आप में हिम्मत कि हुर्रियत के नेताओं को बोल सके?
ये देखिए ये कितने दिवालियापन है इन लोगों में। और अंजना जी, अंजना जी, आपको आप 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 कौन है अंजना जी?
है आप में हिम्मत कि आप हुर्रियत के नेताओं के लिए जो पत्थरबाजों के बचाव में आते हैं, जो कट्टरपंथ को बढ़ावा देते हैं, उनके खिलाफ बोलने की हिम्मत है तो बोलिए।
आपकी देखिए क्या हालत है, आप एसीपी की बीवी है और आपने ये कहा कि शबनम लोन ने जो ही सुना, आपने ये कहा कि शबनम लोन ने जो ही सुना कि शहीदों के परिवार वाले आए, आपकी हिम्मत अंजना जी, आप हैं कौन? Who are you?
मुझे ये बताया गया कि आपने इसी वजह से शो से बैकआउट कर लिया गया, कर लिया है।
आपने हिम्मत कैसे की झूठ बोलने की कि शहीदों के परिवारों को मैंने देखा और मैं चली गई? यही है कश्मीर प्रॉब्लम। आप जैसे लोगों ने कश्मीर प्रॉब्लम की है।
नहीं नहीं, शबनम लोन, आप वापस आई शो में, आप उठ के चली गई थी।
ये आपका तौर तरीका है। आप हम लोगों के साथ तमीज से बात करना सीखें।
आप उठ के चली गई थी शो से। उसके सवाल का जवाब दीजिए।
ये आपकी तमीज है कि आपने, मैं हर चीज बर्दाश्त करूंगी,
वो पूछ रहा है पत्थरबाजों को जो आप बच्चे कह रही हैं, जो
Where people
लेकिन आपने कैसे कहा कि मैंने जब परिवार सुने, आपने क्यों कहा ये?
आतंकियों को आप कह रही हैं कि हमारे बच्चे हथियार उठा रहे हैं, किसके बच्चे?
Why did you say that?
आप बच्चे कह रही हैं आतंकियों को, आप बच्चे कह रही हैं आतंकियों को जिसने 40 लोगों की जान ले ली।
हमारे कश्मीरी बच्चे, हमारे कश्मीरी बच्चे उठा रहे हैं, तो आप क्या करेंगे?
आदिल अहमद डार, आदिल अहमद डार क्या था? आदिल अहमद डार क्या था?
तो सुनिए, हमारे आप वो भी आपकी प्रॉब्लम है, तो आपकी पॉलिसीज कहाँ हैं?
आदिल अहमद क्या डार, डार क्या था? आपका बच्चा था?
जाइए अगर दम है। मैं कह रही हूं प्राइम मिनिस्टर मोदी से अब्दुल गनी लोन की बेटी मुखातिब है।
मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
मैं कह रही हूं प्राइम मिनिस्टर साहब, कश्मीर में कुछ नहीं होगा, आप जंग की तैयारी करें।
अब आदिल अहमद डार कश्मीर का बच्चा था,
मैं कह रही हूं खून ऐसे ही बहेगा। आप लोग तय करें कश्मीर के लोगों के साथ आपकी जंग है या पाकिस्तान के साथ?
आतंकी।
किसके साथ जंग है? कश्मीर के लोगों के साथ है या पाकिस्तान के साथ? तय करें अंजना जी, हिंदुस्तान आज तय करे कश्मीर के लोगों के साथ जंग है या पाकिस्तान
General GD Bakshi, general GD Bakshi, शबनम लोन जी, फैक्ट नंबर
हमारी जंग ना तो
के साथ?
वन, शहीद कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, ये सुनकर आप चली गई थी, मैंने सिर्फ फैक्ट स्टेट किया, आप खुद वापस आई हैं, लेकिन मेरा जो सवाल है उसका जवाब आप नहीं दे रही हैं।
पाकिस्तान के खिलाफ है। सुनिए सुनिए सुनिए,
आदिल अहमद Dar, Adil Ahmad Dar, फिर आप भाग रही हैं मेरे सवाल से।
नहीं, I am very sorry, I am so deeply hurt Anjana, I am so deeply hurt. How could you even say this?
Even I am deeply hurt कि आप अक्यूज, अक्यूज कर रही हैं।
आप ये कैसे कह सकती थी? मेरे साथ ऐसा हादसा खुद हुआ है, मैं इन परिवार वालों को देख के कैसे चली जाती?
आदिल अहमद डार कौन है, जवाब दीजिए ना। आदिल अहमद डार कौन है? आदिल अहमद, अपने हर्ट और अपना कंफ्यूजन और अपने दिल का दर्द अपने पास रखिए, मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आदिल अहमद डार कश्मीरी सुसाइड बॉम्बर है, हमारी बदनसीबी है, मेरी बदनसीबी है, सारे कश्मीर की बदनसीबी है, तबाही की तबाही की दास्तान है, कश्मीर की तबाही की दास्तान है।
आदिल अहमद डार कौन है? शबनम जी, शबनम जी मत चीखिए, शबनम जी मत चीखिए, शबनम जी मत चीखिए, चीखने से हल नहीं निकलता, चीखने से हल नहीं निकलता, चीखना खुद एक मसला है।
मैं नहीं चीख रही हूं, आपने मुझे आज इतना हर्ट किया है Anjana ji, you have hurt me so much.
आप चीखिए मत, मैं आपसे पूछ रही हूं, ma'am बहुत सम्मान के साथ पूछ रही हूं, Adil Ahmad Dar जिसने ये धमाका किया कौन था?
I never thought that I will get ever hurt. I am so deeply hurt by Aaj Tak and you.
Adil Ahmad Dar कौन था?
छोड़िए, अरे छोड़िए अंजना जी, मत ये धमाके वमाके मुझे बताइए।
क्यों छोड़े?
कश्मीर की तकदीर मौत
जनरल
नहीं नहीं नहीं,
है, वहां हर रोज मौत होती है, वहां कश्मीरी भी मरता है, मेरा फौजी भी मरता है, मेरा कश्मीरी भी मरता है।
जीडी बख्शी, सिद्धार्थ को सुन लीजिए, सिद्धार्थ को सुन लीजिए, वो कुछ बोलना चाह रहे हैं शबनम जी।
सोग हर मौत पे कीजिए, सोग हर मौत पे मनाइए, सोग पे बिजनेस नहीं किया जाता है इमोशंस का।
सिद्धार्थ बोलिए, सिद्धार्थ बोलिए। शबनम जी, शबनम जी सिद्धार्थ को सुनिए।
हाँ,
ये आदिल अहमद है कौन? आप मुझे बताइए, क्या ये भी कश्मीर का बच्चा है?
बहुत हर्ट हूं मैं Anjana. Anjana, you have hurt me so much.
आप मुझे बताइए मैम, क्या ये भी कश्मीर का बच्चा था जिसने वो बॉम्ब ब्लास्ट करवाया?
हम कौन है? हम कश्मीरी कौन है? कौन है हम कश्मीरी? हमारे आंसू भी आपको ठीक नहीं लगते।
आप गोल पोस्ट शिफ्ट ना करें, सवाल का जवाब दें।
हमारे घर में मौतें होती हैं, वो भी आपको लगता है कोई ठीक नहीं है।
शबनम जी शबनम जी शबनम जी गोल पोस्ट शिफ्ट ना करें।
मेरे क्या? आप मुझे डायरेक्शन देना बंद कर दे, आपकी, आप मुझे डायरेक्शन देना बंद कर दे अंजना, आज आप मेरे सामने एक्सपोज हो गई है।
सिद्धार्थ के सवाल का जवाब दें मैम।
अगर अहले कश्मीर देख रहा है ये तो ये जो अंजना ने ये झूठ बात कही, यही हमारी तकदीर है।
उकसाने वाली बातें ना करें शबनम लोन जी।
ये दिल्ली में बैठ के कश्मीरियों, हमारी तकदीर ऐसे इन्होंने तबाह की
आप एक वरिष्ठ वकील भी हैं।
हाँ तो बस इसी तरीके से तो भड़काती हैं आप कश्मीरियों को।
है। ये अंजना ने जो बात की, यही तुम सब कश्मीरियों की तकदीर है।
महबूबा जी, महबूबा महबूबा जी।
ये हमारे साथ झूठ बोलते हैं कश्मीरियों। कश्मीरियों सुनो, ये यही करते हैं।
क्या नाम है? शबनम शबनम जी।
जो अंजना ने कहा, यही
शबनम जी, उकसाइए
शबनम जी।
झूठ फरेब इन्होंने हमारे साथ
मत। आप
नहीं तो
आज तक किया है।
सर्वोच्च अदालत में इसी
शबनम जी।
हम कश्मीरियों को ये अपना नहीं समझते, हम अलग हैं इनसे।
देश के जाती हैं प्रैक्टिस करने। और देखिए अपनी ज़ुबान।
शबनम जी सुनिए।
एंकर के खिलाफ चिल्लाकर उकसाकर आपको कुछ नहीं मिलेगा।
हम सब जानते हैं, मैं सब जानती हूँ।
सिद्धार्थ के सवाल का जवाब दीजिए।
नो, आप एक्सपोज हो गई है मेरे सामने।
शबनम जी सुनिए।
सिद्धार्थ बोलिए।
अरे ये ये आपके कम है क्या? आपकी हिम्मत कैसे हुई?
नहीं नहीं, आप उन्हें
सिद्धार्थ।
ये जो परिवार जिनके यहाँ मौतें हुई हैं, ये भाई मेरा उतना है जितना आपको लगता है।
छोड़िए, वो एक्सपोज हुई, आप बताइए शबनम जी।
This family has shown lot of the Lone family.
Siddharth बोलिए।
हाँ हाँ भाई बोल
But they are also
नहीं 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 नहीं, मैं आपका
बोल भाई
linked and they
भाई नहीं हूँ, मैं किसी
बोल बोल।
She invited me to come and stay with her.
कश्मीरी का भाई नहीं हूँ।
Siddharth,
मैं जो अभी इसने अहमद, जो इसका नाम है, जो इसने अभी
आदिल
ठीक है तो नहीं
ये बॉम्ब ब्लास्ट किया
अहमद डार।
हो तो ठीक है, ठीक है।
है, जो उस गाड़ी में था, क्या वो भी कश्मीर का बच्चा था? क्या वो भी कश्मीर का बच्चा था?
ये ड्रामा, ये रोज इस नई दिल्ली का ड्रामा रुकता नहीं है। और कश्मीरियों, यही हम, ये ये बच्चा जिसको मैंने कहा तू मेरा भाई है, इसी से इन टीवी वालों ने कहलवाया कि आप, कि मैं आपका भाई नहीं हूँ।
ये हम ही तो बनाते हैं इन लोगों को, पहले पत्थर मारने देते हैं, फिर ये आतंकवादी बन के बॉम्ब ब्लास्ट करते हैं।
नहीं है तो नहीं हो, ठीक है, नहीं हो, ठीक है।
नहीं नहीं, टीवी वालों ने कुछ नहीं कहलवाया मुझे।
मैं अपने वा, अल्फाज वापस लेती हूँ, तुम मेरे भाई नहीं हो, इसके काबिल नहीं हो।
हाँ तो नहीं हूँ तो नहीं हूँ मैं, नहीं हूँ। हाँ।
हाँ ठीक है, नहीं हो
किसका है?
वो आपसे सिर्फ़ एक सवाल पूछ रहे हैं, आदिल अहमद डार जिसने
हाँ तो ठीक है ना, बस ठीक है। यही कश्मीर अगर देख रहा है,
मैं अंजना जी कुछ कहना चाहता हूँ।
200 किलो आईडी के साथ धमाका किया, वो कौन था शबनम जी?
यही हमारी रिलेशनशिप्स है।
आदिल अहमद डार कौन था शबनम जी?
हेलो जी।
अंजना जी, आप शायद उसको मेरे से ज्यादा जानती है।
मैं शबनम जी से कुछ कहना चाहता हूँ। अंजना जी, मैं कुछ कहना चाहता हूँ शबनम जी से।
हमने जो सुना अखबारों में पढ़ा, 19 साल का लड़का था, उसने वो सुसाइड बॉम्बर था। आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए,
ठीक।
सुधांशु जी।
जो आप जानती हैं मैं भी वही। मगर एक बात है, मेरे कश्मीर की बदनसीबी की दास्तान यहीं से शुरू होती है। हमारे कश्मीर की तबाही वहीं से शुरू होती है।
अब मैं शबनम जी,
सुधांशु जी बोलिए।
हमारे बच्चे सुसाइड बॉम्बर बनेंगे, क्यों बनेंगे?
जनरल बख्शी भी बोलना चाह रहे हैं। जनरल बख्शी पहले बोल रहे जनरल बख्शी।
आपकी पॉलिसी कहाँ है? और आप पाकिस्तान के साथ बिजनेस करती हैं और आप पाकिस्तान के साथ व्यापार करते हैं, शर्म आनी चाहिए
देखिए शबनम जी, आप अगर
जनरल बख्शी।
देखिए आज का इस संजीदा मौके के ऊपर मैं नहीं चाहता था कि ऐसी कोई तीखी बहस हो, मगर मैं शबनम जी से एक बात पूछना चाहता हूँ।
इस मुल्क को। आपके यहाँ फौजी रोज मारे जाते हैं और आप बिजनेस करते हैं। आपके डिप्लोमेटिक रिलेशंस है
हम्म।
शबनम जी, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ।
को छोड़ दीजिए।
अगर बच, अगर किसी की उम्र के आधार पर उसे बच्चा कहा जाना है तो मैं पूछना चाहता हूँ, निर्भया के साथ वो विभत्स कृत्य करने वाला माइनर था, वो क्षमा के योग्य था क्या?
जी ड्रामा बनाया हुआ है। जी।
तो उससे ज़्यादा भयानक अपराध जिसने किया उसे आप 19 साल का कह के बच्चा कह के नहीं बच सकती।
वो वो मुसलमान लड़का, वो मुसलमान लड़का था।
दूसरी बात, आपने ये कहा कि कश्मीर में कश्मीरियत की लड़ाई है, तो मैं पूरी विनम्रता के साथ और पूरी चुनौती के साथ पूछता हूँ, आप एक आंदोलन बताइए जिसमें कश्मीर का झंडा दिखाओ।
उस मुसलमान लड़के ने जिसने हमारी निर्भया के साथ वो किया, उसको फांसी होनी चाहिए थी।
यह झंडा आईएसआईएस का क्यों दिखता है?
आपने उनको फांसी क्यों नहीं दी?
और जब आईएसआईएस का झंडा दिखता है तो आप सब लोग उस पर चुप्पी क्यों साधते हैं? आपके साथ के लोग या तो पाकिस्तान का झंडा फहराते हैं या आईएसआईएस का। और उसके बाद जब जाकिर मूसा कहता है यह कोई कश्मीरियत की लड़ाई नहीं है, यह इस्लामी खलीफत की लड़ाई है, तब आप लोग खंडन क्यों नहीं करते?
अच्छा एक हाँ हाँ मैं कह रही हूँ हाँ ठीक है।
तब आप चुप्पी साध लेते हैं।
सिद्धार्थ के पास चलिए जरा,
हम्म।
मैं पूछना चाहता हूँ
सिद्धार्थ के पास चलिए,
तो मैं क्या आपको
ना, यह
सबकी आवाज
क्या
कश्मीरियत की
थोड़ी कम कर दीजिए।
आ,
कैसी लड़ाई है
सिद्धार्थ,
तो आप आप अरे
जिसमें कश्मीर का नाम
सिद्धार्थ,
सुनिए सुनिए
नहीं, कश्मीर का झंडा नहीं,
सिद्धार्थ, आज आपकी आवाज सामने आनी चाहिए।
मुझे बोलने दीजिए।
आईएसआईएस का झंडा, पाकिस्तान का झंडा,
ये अगर ये पाकिस्तानी सारा करा रहा है,
सिद्धार्थ, प्रियंका जी,
इस्लामिक खलीफत की घोषणा, और उसके बाद आप
पाकिस्तान करा रहा है ना
मैं
कहती हैं कि
सिद्धांशु जी,
मैं आपके
साहब ये, और वो
प्रियंका जी।
पाकिस्तान करा रहा है
चैनल
बच्चे हैं।
ना।
के माध्यम से सिद्धार्थ से कहना चाहती हूँ।
आप मुझे जवाब दे दीजिए ना।
अरे आपको क्या मैं इस्लामिक कैलिफेट की मेंबर लग रही हूँ?
सिद्धार्थ सिद्धार्थ वो लड़का आतंकवादी था, आतंकवादी है, और
जी जी बोलिए।
हाँ छोड़ दीजिए।
जो आतंक उसने मचाया है उसका खामियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। ये हम आप सब आश्वासन देते हैं। कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता होने के नाते मैं आपसे कह सकती हूँ सिद्धार्थ कि हम विपक्ष में भले ही हैं, पर आज हम आपके साथ खड़े हैं और आपके दुख की घड़ी में हम आपको ये वादा करते हैं और ये वचन देते हैं कि आज ये सरकार कोई भी निर्णय लेती है कि हमारे जो जाने गई हैं, जो शहादत हुई हैं, वो किसी भी तरीके से व्यर्थ ना जाए। आपके आँसू, आपका दुख, आपका दर्द किसी तरीके से व्यर्थ ना जाए और उसका खामियाजा पाकिस्तान भुगते, इसके लिए हम सब प्रतिबद्ध हैं, ये हमारा कर्तव्य है।